सीबी आई ने राय बरेली में उन्नाव रेपीडिता के साथ हुए हाथसे के संबन्द में सोमवार को हाथसे में नामजद दस आरोपियों और साथ ही माखी थाना में तैनात पुलिस कर्मियों को तलब किया पुलिस कर्मियों से CBI पूछताच कर रही है करीब 15 पुलिस कर्मी CBI आई आफिस पहुचे है और उनसे पूछताच जारी है सुप्रीम कोट ने CBI को हादसे की साथ दिन में जाच कर रिपोर्ट सौपने का आदेश दिया था आपको बता दे कि नाबालिक ने आरोप लगाया था कि 2017 में बीजेपी विधायक ने उसके साथ दुशकर्म किया था पिछले महीने ये पीडिता यूपी के राय बरेली में दुरगटना की शिकार हो गई थी और इस समय लखनों में उसका इलाज चल रहा है और उसकी स्थिती गनभीर बताई जा रही है इस हाथसे में पीडिता की चाची और मौसी की मौत हो गई ये हाथसा तब हुआ जब उल्टी दिशा में आ रहे एक ट्रक ने उसकी कार को टक कर मारी एकसिडन्ट मामले में बीजेपी विधायत कुलदीव सैंगर समेथ दस लोगों के खिलाफ हत्या का मामला दर्च किया गया है गौरतलब है कि सुप्रीम कोट ने उन्नाव रेटकांड मामले से जुड़े सभी पांच मुकदमों की सुनवाई दिल्ली ट्रांसफर करने का आदेश दिया है साथ ही दुशकर्म से संबंदित मुक्य मामले की सुनवाई 45 दिन के भीतर पूरी करने का आदेश दिया है और CBI से हादसे की जांच रिपोर्ट साथ दिन में सौपने का आदेश दिया था इसी के चलते CBI पूछता आज कर रही है न्यूस्टेस्क